कि कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद है कि आप सभी लोग ठीह हूंगे दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल इंट्रक्शन प्लानेट में जहां मैं आपके लिए लेटेस्ट इंफर्मेशन लाता हूं गैजट से जो हुई और एसेसरी से जो हुई साथ में बत और मैं बेस्ट फॉन लेके आया हूं आपके लिए 10,000 की रेंज में बहुत ही अच्छे फॉन है और मैंने काफी चैट करें इसके उपर डिसर्च करी अच्छे अच्छे अच्छा प्रोसेशर बैटरी और हर चीज हर मामली में फॉन बहुत ही पर्षक्त हैं 5 के 5 फॉन और अब यह डिपेंड करता है अगर आपको 10,000 से नीचे अगर आप कोई फॉन लेन की सोच रहे हैं तो साहर आपको जो डिसर्च है इस वीडियो में देखने के बाद खतम हो जाएगी तो दोस्तों जो हमारी वीडियो मैंने आज बनाई है टॉप 5 फॉनों के उपर वो वीडि दिया हो और मैंने बहुत ही पेज वर्क कराया है इसमें मैं आपको पेज में समझाओंगा मैंने पूरा पेज में इसका कंप्लीटली डिटेल लिख हुई है टॉप 5 फॉन जो भी है मैंने आपके लिए अच्छे से अच्छा फॉन लानी की कोशिज किया है अगर यह वीडि करके मैंने पूरा पेज में समझाया हुए अच्छे से अच्छे से हर चीज लिखे हुए है और जो हमारा पहला फॉन है वह है एमाई का रेड्मी नोट 7 जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं और दूसरा फॉन है रियल्मी 5 तीसरा फॉन है इंसिनिक्स का S5 प्रो चौ स्नाइब ड्रेगन का 660 का क्वाट-कौर प्रोसेस्स्टर मिलेगा बैटरी मिलेगी आपको 4000 मैं अच्पी और जो इसका वैरियंट मिलेगा आपको ग्रेफको 3GB 32GB में इसका हाल बेरियंट भी मिल दयागा 4GB और 64GB में पर वह इसके जो प्राइस है एक्शुल प्राइस है व वह भी अच्छा वेरिंट है और जो इसका फ्रंट कैमरा है वह है 13 MP का बैक कैमरा 48 प्लस 5 MP का और डिस्प्लेग की बात करें तो IPS LCD है साथ में आपको मिलता है इसमें गोरिला ग्लास बहुत ही यह अच्छी बात है इसमें गोरिला ग्लास आपको मिलता है और चार्जिंग का 10 भी इसमें अपडेट कर सकते हैं क्योंकि इसमें रेडमी की फॉन में Android का 10 वाला आ चुका है और बात करते हैं दूसरे फॉन Realme 5 की तो इसमें Snapdragon 665 वाला प्रोसेसर मिलेगा काफी अच्छा प्रोसेसर है इसका Realme 5 का भी और MI Redmi Note 7S का भी 6060 का प्रोसेसर है दोनों अच्छे स्नैप ड्रेगन के और बैटरी 5000 एमेज की बहुत ही बैटरी मिल लिया आपको यह सबसे बड़ी बात है और जो आपको वेरिन मिलेगा इस रेंज में वो मिलेगा 3GB रहना 32GB इंटर्नल साथ में इसको आप 256GB तक बढ़ा सकते हैं अलग से SD कार्ट लगा के और जो फ्रंट क पिक्सल में और माइक्रो येजबी का पॉर्ट मिलेगा यानि कि फास्ट चार्जिंग अवेलेबल नहीं है और नहीं साथ में USB-C टाइप पॉर्ट मिलेगा और इसके ऑपरेटिंग सिक्स्टम डियल्मी के सारे फॉनों में कलर वेरियंट आता है तो इसमें भी कलर वेरियं तो ये भी 8999 रिंजिते हैं हमारे तीसरे स्मार्टपोन की वह है इन्फ6 का एस फॉर जो पी डाथी अच्छी ओन ये अलग है तो अच्छा प found रहें लेकिन अच्छ अच्छी से अभी इसकी मार्केटिंग चल लिए और बात करें इसके प्रोशय सर्कीतों मीडियाक को Healyoo बहुत ही पुराना प्रोसेशर है स्नैप ड्रागन के मुकाबले तो प्रोसेशर के मामरे में थोड़ा यह उतना खास नहीं है और बैटरी इसमें 4000 इमेच की है इसको एक्सपेंडेबल कर सकते है और बात करें इसके फ्रन्ट केमरी की 16 मेगापिक्सल का और डिस्पेली की बात करें तो IPS LCD डिस्पेली मिल जाएगी बहुत ही अच्छा है अगर चार्जिंग की बात करें तो लीप उलीमर माइक्रो यूएश्पी इसमें पोर्ट और लीप उलीमर की बैटरी है बहुत अच्छी बैटरी और इसका उपरीटिंग सिस्टम है एंड्रोइड का वर्जन तैन यानिंगे Android का 10 मिल जाएगा आपको 10,000 में के इसकी रेंज है आपको जरूर लेना चाहे है लेकिन इसका बात करें इसके प्रोसेसर की तो वह उतना खास नहीं है प्रोशेशर वह उतना खास नहीं है क्योंकि बहुत ही पुराना प्रोशेशर है अब बात करते हैं अपने छौने फोन की तो है और Heaney by बहुत ही अच्छ फोन है honor के तो सारे फ्वोन अच्छज है और जो इसका प्रोसेसर है वह है थोड़ा आल्लाग प्रोसेसर है लेकिन honor अपने ज्याधा दर फोनोंते और यही व्याला फंसर उच्छ आँडा है 128 GB की इंटर्नल देना और साथ में 512 GB तक का इसमें अलग से SD Card सपोर्ट कर सकता है और 32 Mbps का इसमें फ्रंटी कैमरा है और बात कर इसके बैक कैमरे के तो 24 Mbps प्लस 8 प्लस 2 का इसका बैक कैमरा यानि कि ट्रिपल कैमरा आपको इसमें मिल जाएगा और डिस्पिले IPS LCD डिस्पिले मिलेगी और ली पॉलिमर की बैटरी मिलेगी फास चार्जिंग अवलेबल नहीं है और एंड्रोइट का 9.20 वर्जन मिलेगा और यह इसकी रेंज की बात करें तो यह भी 10,000 के लगबग आपको मिल जाएगा 9,999 का और बात करते हैं इसके अब च प्रोसेसर देखा जाए तो लिनोव का ही है और बैटरी भी इसमें बहुत बड़ी बैटरी है 4050 इमेज की इसकी बैटरी है 4GB और 64GB का वेर्जन मिल जाएगा आपको बहुत बड़ी बात है और 16 Megapixel का front camera है 1685 का back camera यानि के triple camera आपको मिल जाएगा IPS LCD इसमें भी मिल जाएगी वह 9.0 है पाई वर्जन है और इसकी जो market value है वह है 8626 रुपी काफी अच्छी बात है इतनी range में इतना अच्छा प्रोसेसर आपको मिल दा है और देख सकते हैं मैंने आपको सारा बता दिया इस page में कि कौन सा phone कैसा है इसकी range भी मैंने आपको बता दिये है पहला phone यह 9000 यह यह भी 10,000 का और यह 10,000 यह 8,626 का तो मैंने पुरी list complete यह बताई है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और देख सकते हैं कि आपके लिए कौन सा अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो MI Redmi Note 7 एक phone है और एक Realme 5 और तीसरा phone Lenovo K10 Note मुझे बहुत अच् अच्छे फोन हैं लेकिन इनके प्रोसेसर उतने खास नहीं है और बैटरी के मामले में प्रोसेसर कैमरा और चार्जिंग हर चीज के मामले में MI Redmi Note 7 और Realme 5 और Lenovo K10 Note काफी अच्छे phone है तो आप डिसाइड कर सकने कि आपको कौन सा आपने मैंने कैसे पेजवर्ब करके आपक अच्छे मुझे फोन लगे वह एमाई का Redmi Note 7 है और एक तेल में भाइब बहुत इस रहा है लिनोगा केटा नोट तो आप खुझी डिसाइड कर सकते हो आपको कौन सा फोन लेना है और सारे फोनों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और थैंक्य पर है हमाई चैनल इंस्पेक्शन प्लैनेट को लेटिस्ट इंफर्मिशन के लिए गैजट से रिलेटेड ऐसे से रिलेटेड और टिप्स और ट्रिक्स से रिलेटेड तो थैंक्यू गाइस मिलते हैं अगी वीडियो